आज मैं आपको नंबर सीरीज़ का पार्ट टू करवाऊंगा। जिसने पार्ट वन नहीं देखा है, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप वहां से उस वीडियो को ज़रूर चेक करें, क्योंकि मैंने उसमें आपको नंबर सीरीज़ के टाइप और बेसिक सी चीज़ें बताई है नंबर सीरीज़ से रिलेटेड कि अगर नंबर सीरीज़ एकदम से बढ़ जाए तो उसमें गुणा हुआ होगा, धीरे धीरे बढ़ रही होगी तो उसमें प्लस या माइनस हुआ होगा। तो ये सब बातें मैंने आपको पार्ट वन में बताई है, तो आई होप उस वीडियो को आप ज़रूर चेक करेंगे। तो सबसे पहले शुरू करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। तो मैंने आपको बताया है कि जब भी आप क्वेश्चन करते हो तो सबसे पहले आपने देखना है जो ये वैल्यू है ये किस तरह से बढ़ रही है। तो यहाँ पर ये वैल्यू एक सीक्वेंस में धीरे धीरे बढ़ रही है। तो सबसे पहले इसका डिफरेंस हम देख लेते हैं। अगर हम 255 को 321 से माइनस करेंगे तो हमारे पास इसका डिफरेंस आएगा 66, और अगर 321 को तीन से तीन सौ पचानवे से माइनस करेंगे तो इसका डिफरेंस होगा 74, और इसका माइनस करेंगे तो ये होगा 82। तो अब इस तरह से हमें पता नहीं लग रहा, जब आपको नंबर सीरीज़ में डिफरेंस निकालने पे भी पता ना चले तो कभी-कभी आपको डिफरेंस का डिफरेंस भी निकालना पड़ेगा। तो इन दो का डिफरेंस अगर आप निकालेंगे तो ये आठ आएगा, और इन दो का डिफरेंस अगर आप निकालेंगे तो ये आएगा आठ। तो इसका मतलब होगा कि जो यहाँ और यहाँ वैल्यू होगी उनमें भी आठ का डिफरेंस होगा, तो मतलब ये होगी नाइन्टी। और अगर हम नाइन्टी को प्लस करेंगे इससे तो हमारे पास आंसर आएगा, सबसे पहले यहाँ हमारे पास सेवन, फिर अगर नौ आएगा तो छः, तो पाँच सौ सतासठ हमारे पास इसका आंसर आएगा। तो ये है इस तरह से। मैंने आपको एक और बात कल बताई थी कि आपको एक से बीस तक के गुणा याद रखने हैं और आपको स्क्वायर वगैरह आपने याद रखने हैं, स्क्वायर क्यूब ये सब आपने याद रखने हैं एक से बीस तक के। तो अगर आपको स्क्वायर वैल्यू का पता होगा तो आपको यहाँ पर क्वेश्चन देख के पता लग रहा होगा कि ये है सोलह का स्क्वायर फिर माइनस एक किया गया है, और जो ये वैल्यू है ये है अठारह का स्क्वायर और इसमें माइनस तीन किया गया है, और ये वाली वैल्यू है ये बीस का स्क्वायर है और इसमें माइनस पाँच किया गया है, और इस वाली वैल्यू में बाईस का स्क्वायर फिर माइनस सात किया गया है, तो इसमें यहाँ पर चौबीस का स्क्वायर माइनस नौ किया होगा। तो चौबीस का स्क्वायर कितना होता है? चौबीस का स्क्वायर होता है पाँच सौ छहत्तर। अगर पाँच सौ छहत्तर में आप नौ माइनस करोगे तो आपका आंसर आएगा फाइव सिक्सटी सेवन। तो ये था पहला क्वेश्चन। अब चलते हैं दूसरे क्वेश्चन की ओर। तो चलिए अब दूसरा क्वेश्चन करते हैं। अगर आपके पास कभी लंबी सीरीज़ दी गई हो, जैसे अगर सीरीज़ में पाँच से ज़्यादा हो या फिर छः से ज़्यादा हो, तो आपने समझ लेना है कि इसमें या तो एक है या तो दो से तीन सीरीज़ है। तो अगर आप यहाँ पर इनको देखते हैं, सबसे पहले यहाँ पर आठ से नौ किया गया है, तो शायद हो सकता है यहाँ पर प्लस एक किया हो, फिर नौ से आठ आ रहा है तो हो सकता है माइनस एक किया हो, फिर से यहाँ पर आठ से सात आ रहा है तो हो सकता है यहाँ माइनस एक किया है, लेकिन फिर यहाँ पर एकदम से प्लस तीन किया गया है। तो यहाँ पर सीरीज़ का पता नहीं लग रहा ये किस तरह से हो रहा है। तो आपने क्या करना है, सीक्वेंस में देखना है इसे कि इसमें कहीं एक से ज़्यादा सीरीज़ तो नहीं है। अगर हम इस तरह से देखते हैं, अगर मैं आठ को यहाँ ले जाता हूँ तो यहाँ पर प्लस माइनस एक किया गया है, और अगर दो अंक छोड़कर मैं इसे यहाँ ले जाता हूँ तो इसमें यहाँ पर माइनस एक किया है, फिर यहाँ भी शायद माइनस एक हुआ होगा। तो अब अगली सीरीज़ को बिठा के देखते हैं। अगर मैं नौ को दस तक ले जाता हूँ तो यहाँ पर प्लस एक किया गया है, और जब दस से ग्यारह की ओर ले जाता हूँ तो यहाँ प्लस एक किया गया है, और जब ग्यारह से बारह की ओर जाती है वैल्यू तो यहाँ प्लस एक हुआ है। और अगर इस वाली श्रृंखला को देखा जाए तो आठ से अगर मैं नौ को ले जाऊँगा तो प्लस एक हुआ है, नौ से अगर दस की ओर ले जाऊँ तो इसमें प्लस एक हुआ है, और जब दस से आगे जाएगा तो इसमें प्लस एक होगा। तो यहाँ पर हमें सीरीज़ का पता लग चुका है कि हमें इस वाली सीरीज़ को देखना है जो यहाँ से गई है आठ से सात तक, और फिर माइनस एक हुआ, फिर माइनस एक हुआ तो यहाँ पर छः बनता है, और यहाँ पर माइनस एक होगा तो यहाँ पर बनेगा माइनस एक होगा तो यहाँ होगा आंसर पाँच। तो इस क्वेश्चन में तीन सीरीज़ को एक साथ लिखा गया है। इस तरह के क्वेश्चन भी कई बार एग्जामिनर डाल देता है, तो आपने ध्यान से क्वेश्चन देखना है कि ये किस तरह से सॉल्व हुआ है। अगर मैंने आपको बताया है, अगर वहाँ पर संख्या दी गई है छः से ज़्यादा तो हमेशा ये पॉसिबिलिटी रहती है कि उसमें एक से ज़्यादा ही सीरीज़ डाली गई है, या तो वो एक हो सकती है या फिर दो भी हो सकती है, जैसे यहाँ पर कुल तीन सीरीज़ हैं। तो अब अगला क्वेश्चन करते हैं। तो मैंने आपको हमेशा बताया है कि जब नंबर सीरीज़ का क्वेश्चन करते हैं तो आपने डिफरेंस देखना है कि वो किस तरह से बढ़ रहा है। तो ये धीरे धीरे बढ़ रहा है, तो इसका मतलब हो सकता है यहाँ पर कुछ प्लस हुआ है। तो आपने यहाँ पर सबसे पहले इसका डिफरेंस निकालना है। इन दोनों का डिफरेंस निकालेंगे तो ये होगा 42, और इन दोनों का डिफरेंस होगा 44, इन दोनों का होगा 46। तो यहाँ पर हमें सीरीज़ का पता लग चुका है कि इसका और 600 का डिफरेंस होगा हमारा 48, और 600 और 650 का डिफरेंस है 50 का। तो आगे जो वैल्यू आएगी 600 से 650 और जो दूसरी वैल्यू होगी उसमें अंतर होगा बावन का। तो 650 में हम बावन को ऐड कर देंगे तो यहाँ आंसर आएगा 702। तो जो आपका सही आंसर है वो है 702। अब इस क्वेश्चन को करते हैं। ये क्वेश्चन अक्सर स्टूडेंट्स को कंफ्यूज कर देता है क्योंकि यहाँ पर स्टूडेंट समझ नहीं पाता। पहले यहाँ वैल्यू सात दी गई है, फिर सात से पॉइंट फोर पॉइंट फाइव दी गई है, फिर फाइव पॉइंट फाइव, फिर बारह और फिर उनचास, फिर आगे हमें वैल्यू फाइंड करनी है। तो इस तरह के क्वेश्चन में अक्सर स्टूडेंट खजल हो जाते हैं कि ये किस तरह से आगे बढ़ रहा है। तो आपने याद रखना है जब भी इस तरह का कोई क्वेश्चन है कि पहले बड़ी वैल्यू है उसके बाद अचानक से छोटी वैल्यू आई, तो इसमें हमेशा पॉइंट फाइव का गुणा हुआ होगा। अगर मैं सात को पॉइंट फाइव से गुणा करता हूँ तो यहाँ पर आपका आंसर आएगा थ्री पॉइंट फाइव। फिर उसमें अगर आपने प्लस एक किया है तो आपका आंसर आ जाएगा फोर पॉइंट फाइव। तो ये यहाँ पर सीक्वेंस बैठ रहा है। अगर फोर पॉइंट फाइव से फाइव पॉइंट फाइव कैसे हुआ, तो यहाँ पर इन्होंने एक से गुणा किया, फिर प्लस एक किया तो ये फाइव पॉइंट फाइव आ गया। यहाँ पर इन्होंने गुणा दो से किया, दो से गुणा करने पर यहाँ पर प्लस एक किया तो यहाँ पर आ गया बारह, और बारह को गुणा इन्होंने तीन से किया, बारह को गुणा इन्होंने यहाँ पे चार से किया है। और प्लस एक गुणा चार से और प्लस एक, तो यहाँ पर आता है उनचास। और इसको इसी तरह से करेंगे, इसको गुणा करेंगे आठ से, फिर प्लस एक करेंगे। जब 49 को आप आठ से गुणा करोगे तो वो आएगा 392, और 392 को हम एक से जमा करेंगे तो वो आएगा 393। तो 393 आपका आंसर ये वाला ठीक हो जाएगा। हमेशा आपने इस वाले क्वेश्चन में यही ध्यान रखना है कि अगर वैल्यू बड़ी से दशमलव में जा रही है तो उसमें हमेशा पॉइंट फाइव का गुणा हुआ होगा। अगला क्वेश्चन करते हैं, ये भी इसी प्रकार का है, जैसे यहाँ पर दिया गया है कि सबसे पहले संख्या जो है वो नौ से पाँच बनती है, फिर वो पाँच से छः, फिर छः से दस पॉइंट पाँच, फिर तेईस। तो यहाँ सबसे पहले क्या हुआ है, नौ से पाँच के लिए जाने के लिए हमें इसको सबसे पहले पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई करना होगा। जब हम पॉइंट फाइव से करेंगे तो इसका जो आंसर आएगा वो आएगा फोर पॉइंट फाइव। फिर फोर पॉइंट फाइव से हमें पाँच तक जाना है तो पॉइंट फाइव उन्होंने ऐड किया है इसमें, जिससे कि वैल्यू हमारे पास पाँच आई है। तो ये सीक्वेंस हमारे पास बैठ रहा है। तो इसमें हम सबसे पहले करेंगे कि हमने पॉइंट फाइव से इसको गुणा किया, फिर पॉइंट फाइव से हमने इसको जमा किया, और पाँच से छः को ले जाने के लिए हमने सबसे पहले पाँच को एक से गुणा किया, फिर एक से जमा किया तो छः आ जा रहा है। फिर छः को हमने दस बनाने के लिए यहाँ पर डेढ़ से हमने इसको गुणा किया, डेढ़ से गुणा किया और फिर हमने प्लस किया 1.5। जब आप छः को डेढ़ से गुणा करेंगे तो आपके पास जो आंसर आएगा वो होगा नौ, और जब आप नौ को प्लस करेंगे 1.5 से तो आपका आंसर आ जाएगा 10.5। तो 10.5 को हम 23 बनाने के लिए, 23 बनाने के लिए सबसे पहले इसको हम दो से गुणा करेंगे, फिर प्लस दो करेंगे तो हमारा तेईस आ जाएगा। और इस वाली वैल्यू के लिए हम यहाँ पर इसको 2.5 से गुणा करेंगे, फिर प्लस करेंगे 2.5 से, क्योंकि यहाँ पर इसी तरह का सीक्वेंस चला है। पहले हमने 0.5 से गुणा किया और 0.5 से जमा किया, फिर हमने एक से इसको गुणा किया और एक से इसको जमा किया, यहाँ पर हमने डेढ़ से इसको गुणा किया और डेढ़ से ही हमने इसको जमा किया, यहाँ पे फिर हमने दो किया। मतलब क्वेश्चन में पॉइंट फाइव का आंसर आ, अंतर आ रहा है। पहले पॉइंट फाइव था, फिर पॉइंट फाइव ऐड किया तो एक बना, फिर एक में हमने ऐड किया पॉइंट फाइव तो हमारे पास डेढ़ बना। तो इस तरह का सीक्वेंस हमारे पास बैठ रहा है। तो जब हम इसको तेईस को जब हम 2.5 से जमा करेंगे और 2.5 से गुणा करेंगे तो हमारे पास जो आंसर आएगा वो आएगा 60। तो 60 हमारा सही उत्तर है। इस क्वेश्चन में आपने किया क्या, सबसे पहले मैं आपको फिर से बता देता हूँ। जब भी इस तरह के क्वेश्चन आए तो सबसे पहले आपने देखना है कि ये बड़े से छोटा कैसे हो रहा है। और जैसे मैंने आपको पहले बताया था, कहीं यहाँ पर दो सीरीज़ तो नहीं है, यहाँ पर वैल्यू छः से कम दी गई है तो यहाँ पर दूसरी सीरीज़ आने का सवाल बहुत कम होता है, चांस बहुत कम होता है। तो यहाँ पर आपने जब भी बड़ी वैल्यू छोटी बन रही है और वो धीरे धीरे बढ़ रही है तो आपने सबसे पहले पॉइंट फाइव का गुणा करके देखना है। और जब पॉइंट फाइव करके हमारे पास फोर पॉइंट फाइव आया था तो आपने पाँच बनाने की कोशिश करनी है, उसमें फाइव पॉइंट फाइव ऐड कर देना है। और फिर आगे जब जब ये दो सीक्वेंस हमारे पास सही बैठ जाएंगे, जैसे फिर हमने यहाँ पर किया पॉइंट फाइव से हमने एक बना दिया, फिर हमने एक को गुणा किया और एक को जमा किया, अगर ये दो कंडीशन को वो फुलफिल कर रहा है तो पूरा क्वेश्चन इसी तरह से पूरा होगा। ये यहाँ पर पॉसिबिलिटी ज़्यादा बन जाती है। तो आपने यहाँ पर फिर डेढ़ से इसको गुणा करना है और डेढ़ से ही इसको जमा करना है। तो ये क्वेश्चन इस तरह से सॉल्व होगा। अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो जो यहाँ पर संख्या है वो धीरे धीरे नहीं, एकदम अचानक से बढ़ रही है। पाँच से वो सीधे चार हज़ार सात सौ पच्चीस तक पहुँच चुकी है। तो यहाँ पर क्या हुआ होगा, सबसे पहले हमने करना है कि मान लीजिए अगर हमने पाँच से पाँच बनाना है तो हमने इसको एक से गुणा किया। पाँच से पंद्रह बनाने के लिए हमें इसे तीन से गुणा करना पड़ेगा और पंद्रह से पचहत्तर बनाने के लिए हमें इसको पाँच से गुणा करना होगा। और यहाँ पर सीक्वेंस बैठ रहा है कि यहाँ पर सात से गुणा करेंगे तो यहाँ पर आएगा पाँच सौ पच्चीस और इसको अगर हम नौ से गुणा करेंगे तो हमारे पास ये वाली वैल्यू आ जाएगी। और अगर चार हज़ार सात सौ पच्चीस को हम अब ग्यारह से गुणा करेंगे तो हमारे पास आंसर सही आ जाएगा। तो ग्यारह से अगर इसको गुणा करेंगे तो ग्यारह पंजे पचपन, ग्यारह दूने बाईस, तो सेवन फाइव जहाँ पर आ रहा है तो यहाँ पर दो जगह सेवन फाइव आ रहा है, तो आगे हम उसे गुणा करेंगे ग्यारह सत्ते सत्तर, तो यहाँ पर नौ आएगा, तो नौ नौ यहाँ आ रहा है, तो ये आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा इक्यावन हज़ार। यहाँ जो सही आंसर आएगा वो आएगा इक्यावन हज़ार नौ सौ पचहत्तर। अब अगला क्वेश्चन करते हैं। तो इन क्वेश्चन, इस क्वेश्चन में क्या किया गया है कि यहाँ पर जो वैल्यू है अगर आप इस क्वेश्चन को देखेंगे कि अगर इस तरह से क्वेश्चन दिया गया है कि शुरू में हमारे पास बत्तीस दिया गया है, फिर यहाँ पर क्वेश्चन मार्क दिया गया है और यहाँ पर एक हज़ार चौबीस, दो हज़ार अड़तालीस, यहाँ पर भी दो हज़ार अड़तालीस। तो जब शुरू में ही क्वेश्चन मार्क दिया गया हो तो आपने क्वेश्चन को इस तरफ से शुरू करना है कि 2048 से 2048 ये कैसे बना। तो यहाँ पर हमें एक चीज़ दिख रहा है कि यहाँ पर तो दो का गुणा हुआ है जिससे ये 2048 हुआ है, और हो सकता है यहाँ पर, हो सकता नहीं, यहाँ हुआ है, यहाँ एक का गुणा हुआ है। तो इसका मतलब जो ये वाली वैल्यू है यहाँ पर, अगर यहाँ पर दो का गुणा हुआ है तो एक दो हो सकता है यहाँ पर चार का गुणा हो, इन दो में अगर चार का गुणा हो तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा, इसमें सबसे पहले हम 1024 को चार से डिवाइड करेंगे। तो चार दूने आठ, दो हसल बचती है तो बाईस, चार पंजे बीस, तो छः चौके चौबीस, तो यहाँ पर दो सौ छप्पन आएगा। और फिर अगर हम इन दोनों को, अगर फिर हम इसको आठ से गुणा करेंगे, बत्तीस को आठ से गुणा करेंगे तो दो सौ छप्पन बैठ रहा है। तो ये हमारा आंसर हो चुका है दो सौ छप्पन। तो दो सौ छप्पन यहाँ पर राइट आंसर है। ये कैसे हुआ तो मैं आपको एक बार फिर से समझा देता हूँ कि अगर क्वेश्चन कभी इस तरह से दिया गया है कि शुरू की वैल्यू में उसमें क्वेश्चन मार्क दिया गया है तो आपने पीछे से वैल्यू को चेक करते आना है कि ये किस तरह से बढ़ा है। तो यहाँ हमें सबसे पहले यहीं पर दिख चुका था कि ये दो से गुणा हो रहा है और ये एक से गुणा हो रहा है, तो यहाँ पर चार से गुणा हुआ होगा और यहाँ पर तो हमने चार से गुणा हो रहा होगा तो सबसे पहले इसको चार से डिवाइड करें दो सौ छप्पन। फिर आगे वाली कंडीशन को फुलफिल करने के लिए मान लीजिए हम यहाँ से आठ से गुणा करेंगे, क्योंकि यहाँ पर एक सीक्वेंस में बढ़ रहा है दो चार फिर आठ दुगना होता जा रहा है। तो जब हम इसको इससे गुणा करेंगे तो दो सौ छप्पन राइट आंसर आ रहा है। तो ये कंडीशन हमारी फुलफिल हो रही है, तो इससे सही आंसर आ रहा है, तो दो सौ छप्पन हमारा सही आंसर होगा। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो इस क्वेश्चन में, इस क्वेश्चन में भी हमारे पास यहाँ पर क्वेश्चन इस तरह से बन रहा है कि पहले हमारे पास सत्रह है, लेकिन फिर एकदम से यहाँ पर अट्ठानवे आ गया है और यहाँ पर फिर एकदम से गिरावट आ चुकी है। तो ऐसे में आपने हमेशा याद रखना है कि यहाँ पर दो सीरीज़ का यूज़ हुआ होगा, क्योंकि मैंने आपको बताया है कि जब भी छः सीरीज़ होती है तो पॉसिबिलिटी बनती है कि शायद इसमें दो सीरीज़ का यूज़ हुआ है। तो अगर मैं यहाँ पर सत्रह और छब्बीस में डिफरेंस देखूँ तो यहाँ पर डिफरेंस आ रहा है नौ का, और छब्बीस और पैंतीस में मैं यहाँ पर डिफरेंस देखूँ तो यहाँ पर डिफरेंस आ रहा है नौ का, यहाँ पर प्लस नौ हुआ है। अगर मैं यहाँ पर बात करूँ अट्ठानवे की तो हमें यहाँ पर पता नहीं है कि अट्ठानवे में क्या हुआ है यहाँ पर, लेकिन आगे देखा जाए तो आगे 80 आ रहा है, तो इसका मतलब यहाँ पर माइनस हुआ है। तो अगर यहाँ पर भी हम 9 का माइनस करते हैं तो यहाँ आ जाएगा 89, और 89 में अगर 9 का माइनस करेंगे तो यहाँ पर 80 आएगा, तो यहाँ राइट आंसर होगा 89। अब इस क्वेश्चन को करके देखते हैं। यहाँ पर सबसे पहले हमारे पास जो वैल्यू है वो धीरे से एकदम से बढ़ रही है, तो हो सकता है यहाँ पर गुणा हुआ होगा। मैंने आपको पिछले कल एक टर्म बताई थी कि कुछ क्वेश्चन कभी-कभी अर्थमेट्रिक प्लस ज्योमेट्रिक से भी आ जाते हैं, क्योंकि कुछ वैल्यू पहले हमें किसी चीज़ से गुणा करनी होती है, फिर हमें उसे प्लस करनी होती है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम चेक करेंगे कि दो से हम सत्रह तक कैसे ले जाएं, दो को सत्रह कैसे बनाएं। तो हो सकता है यहाँ पर दो को सबसे पहले नौ से गुणा किया होगा, फिर माइनस एक किया होगा। ऐसा भी हो सकता है कि दो को आठ से गुणा किया, फिर प्लस एक किया, इससे भी हमारे पास सत्रह आ रहा है। तो यहाँ हमें पता नहीं लग रहा कि सत्रह किससे आएगा। तो हमेशा ऐसे में आपने सत्रह को 89 बनाने की कोशिश करनी है। जब पहली सीरीज़ से पता ना चले कि ये किस तरह से आगे बढ़ रहा है, तो हमेशा आपने दूसरी को चेक करना है कि ये दूसरे से कई बार पता लग जाता है। तो अगर हमें सत्रह से 89 में जाना है तो अगर हम सत्रह को पाँच से गुणा करेंगे तो हमारे पास यहाँ पर आएगा 85, और अगर 85 में हम प्लस फोर कर देंगे तो 89 आएगा। तो यहाँ पर हम इस टर्म को फुलफिल कर देते हैं, इस वाली पॉसिबिलिटीज़ को हम यहाँ पर डाल के देखते हैं कि मान लीजिए यहाँ पर पाँच का गुणा हुआ है और फिर प्लस चार हुआ है, तो यहाँ हम मान कर चलेंगे कि तो 89 से 359 के लिए हम यहाँ पर अगर चार से गुणा करेंगे, क्योंकि पाँच से गुणा करेंगे तो ये वैल्यू 400 में चली जाएगी। तो अगर हम यहाँ पर इसको चार से गुणा करें, चार से गुणा करें तो हमारे पास चार से गुणा करने पर हमारे पास वैल्यू आएगी। सबसे पहले चेक करते हैं 89 को चार से गुणा करने पर, तो चार नौ छत्तीस, तीन हसल, तो 356 यहाँ पर आएगा। और 356 में अगर हम प्लस तीन कर दें तो 359 आएगा, चार प्लस तीन। तो यहाँ हम करेंगे गुणा तीन प्लस दो, 359 को अगर हम तीन से गुणा करेंगे तो ये आता है 1000, तो ये हमारे पास आएगा 1077 और प्लस टू करेंगे तो 1079 आएगा। ये कंडीशन फुलफिल हो रही है। तो इसी तरह हम यहाँ पर 1079 को, 1079 को हम यहाँ पर दो से गुणा करेंगे प्लस एक करेंगे तो जो हमारा आंसर होगा वो होगा इक्कीस सौ उनसठ, इक्कीस सौ उनसठ आएगा। तो यहाँ पर हम दो से सत्रह कैसे ले जाएंगे, तो यहाँ पर इन्होंने दो सौ दो को पहले छः से गुणा किया है, फिर प्लस पाँच किया है।
तो ये हो चुका है हमारा क्वेश्चन पूरा सॉल्व। तो ये थे आज की वीडियो के कुछ क्वेश्चंस। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर क्वेश्चन में कोई गलती हो या मैंने कुछ गलत करवाया हो तो मुझे ज़रूर बताएं ताकि मैं उसे सुधार सकूं। और जब भी मैं क्वेश्चन करवाता हूं तो आपने सबसे पहले वीडियो को पॉज करना है और ख़ुद से उसे पूरे करने की कोशिश करनी है।